Hello friends, जैसे कि हमें पता है कि हम MBA एक ही बार करते हैं, तो मेरा suggestion सबको यही रहता है कि अगर आप MBA target कर रहे हो, तो आपके mind में पहले से एक target होना चाहिए, एक aim होना चाहिए, कि मुझे top 40-50 colleges में जाना है, ताकि मेरा जो career है, वो एक safe career रहे, एक अच्छा career start हो, तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, कौन-कौन से top 50 colleges है country के, जिनने आप target कर सकते हो, कौन से exam से उनका selection होता है, क्या cut-off रहती है, fee structure वहाँ का current average placement, वहाँ पे कैसे रहती है, तो इस पूरी की पूरी वीडियो के जो colleges है, भैंके list अपनी notebook में बना लेना, ताकि आपको यह idea रहे कि कौन-कौन से colleges आपको target करने है, ठीक है, my name is Saurabh Kothari, let's start, और इसके साथ ही, हमें पता है, हरे college का, हमें individually form बनना पड़ता है, ऐसा नहीं होना चाहिए, कि आपका कोई भी form miss हो गया, तो इसलिए, चैनल को subscribe कर लेना, and bell icon press कर देना, क्योंकि जैसे ही, किसी college का form आएगा, म कोई भी college miss now, last कुछ years में मैंने देखा है, कि बच्चे cat का form भर देते हैं, लेकिन वो colleges का form नहीं भरते, तो अगर आपने cat का form भर दिया, and आपकी भाई percentile 100 भी आ गई, ठीक है, लेकिन आपने FMS का for example form नहीं भरा, तो अगर form नहीं भरा उसका, तो उसको, वो college आपको call नही करेगा, तो इसलिए बहुत important रहता है, कि जैसे जैसे college के form आते रहें, आपको update मिलता है, तो आप भाई, चैनल को ज़रूर subscribe कर लेना, ताकि कोई भी important वीडियो miss ना हो, and daily basis पर अगर आपको current affairs पढ़नी है, तो आप हमारा Instagram चैनल like कर लेना, study was education, ताकि आपको वो सब मिलता है, इसके साथ या अगर आप MBA की तयारी कर रहे हो, तो भाई, pen drive course हमारा आचुका है, जिसमें आप individual भी ले सकते हो, quant का, verbal का, LIDA का, GK का, या फिर आप combo pack भी ले सकते हो, इस pen drive course में आपको हर एक topic की, भाई, पूरी की पूरी वीडियो मिलती है, and सारे के सारी topic आपको basic से लेके advance तक समझाए जाते हैं, ताकि आप हर type के question कर पाओ, पूरा को पूरा जो course है, वो modules में divided है, ताकि आपके दिमाग में एक proper structure है, कि पहले मुझे module 1 पढ़ना है, फिर module 2 पढ़ना है, फिर module 3 पढ़ना है, and इस तरह से आप अपने पूरे course को proceed करते हो, तो quant का, verbal का, LIDA क GK का है, हर pen drive course के साथ आपको एक portal मिलता है, जिस portal पे आपको पूरे के पूरे हर एक topic के topic assignments होते हैं, ताकि वीडियो देखने के बाद आप वहाँ practice कर पाओ, and साथ में आपको सारे के सारे exams की full length mock test series मिलती है, तो इसका मतलब ये हुआ, कि ये pen drive course लेने के बाद ना ही आपको कोई book चाहिए, ना ही आपको कोई अलग से test series भाई करनी, ना ही कोई coaching जोइन करनी, इतना करने के बाद, you are full fledged prepared for all the MBA entrance exams, ठीक है, तो अब start करते हैं वही सबसे पहले हमारा dream college जो सबका होता है, जितने भी लोग MBA experience होते हैं, I am Ehmdabad, तो I am Ehmdabad की बात करो तो उसका जो selection होता है, वो cat exam से होता है, काफी सारे बच्चे बोलते हैं, I am Ehmdabad से cut off क्या रहती है, तो I am Ehmdabad में आपको बात यह समझनी होगी, कि हर एक category से अलग cut off निकलती है, category मतलब अगर आप engineer होंगों तो आपके लिए एक different cut off होगी, अगर आप commerce background से हो, अगर आप humanities से हो, तो I am Ehmdabad मे जनरल category से 85 percentile पे भी call आई हुई है, जो fashion tech background से है, ठीक है, और ना आने को call 99 पे भी नहीं आती है, अगर आप engineer हो, और आपके 10-12 अच्छे नहीं है, तो इसका मतलब आपको cat map स्कोर maximize करना है, साथ में आपके profile भी ठीक ठाक होनी चीए, तो जाके आपको call आती है, ठीक है, ज I am Bangalore is again one of the most reputed college in the country, again इसका selection cat exam से होता है, जो cut off रहती है, वो cat plus profile रहती है, तो इसमें आपका cat का score 10th में, 12th में, इसके साथ साथ, आपका work X कितना है, वो भी count होता है, and then आपको यहाँ से call किया जाता है, तो आपको एक चीज़ ध्यान जो रखनी है, वो यह है कि आप 10-12 का score चेन नहीं कर सकते, आप graduation का score चेन नहीं कर सकते, तो अपना cat में score maximize करो, क्योंकि cat में score maximize हो गया, तो आपके सारे पाप, माफ हो जाएंगे, compensate हो जाएंगे, अगर आपके कहीं academics में कम भी है, and आपको call आने की probability बढ़ जाएगी, तो जो इसका fee structure है, वो है 21 lakh, और जो average package र रहता है, ठीक है, इसके बाद जो college है, वो है FMS, FMS भाई, लोगों का सबसे ज़्यादा aspiring college होता है, because इसका ROI काफी high है, return on investment, भाई, पहले इस college की जो fees थी, वो 20,000 के आसपास थी, बट अब इसकी fees increase करके 2 lakh कर दी है, लेकिन 2 lakh करने के बाद भी, भाई, again, still यह ROI की terms में, होता है, CAT में जो इसकी cut-off रहती है, वो approach रहती है, 98.5, इसके बाद आप में हाँ से call आ जाती है, call आनक बाद भाई, इसके बाद इनका process होता है, जिसमें GD होता है, PIE होता है, 10 का score count होता है, 12 का count होता है, लेकिन अगर आप CAT में 98.5 ले आए, तो आप इनके next process के लिए eligible हो जाती हो, ठीक है, इसके बाद हम बात करते है, I am Calcutta, I am Calcutta, again one of the most reputed college, fees रहती है, लगबग लगँ हो, 18 से 19 लेक्स, entrance exam cat रहता है, again cut-off जो रहती है, वो cat score plus profile को बना के, एक composite score बनता है, उसके बाद आपको call आती है, average placement is again 24 to 25 लेक्त, तो इसलिए मैं आपसे कहता हूँ, कि आप 40-50 college target करो, ताकि एक अच्छे placement, एक अच्छे package के साथ, आपका career start हो, इसके बाद next college की बात करें, तो I am Laknahu हमारे सामने है, I am Laknahu को जो fees रहता हो, 15 lakh के आसपास रहता है, जो cut-off रहती है, 90 पे भी बच्चों call आती है, अगर बहुत अच्छे academics है, बहुत अच्छी profile है Otherwise, अगर आपके basic academics हैं, बहुत अच्छे नहीं है, तो आपको again 98-99 के आसपास लाना पड़ता है, अगर आपका engineering background है, या फिर आपके academics बहुत अच्छे नहीं है, बट अगर आपकी बहुत strong profile है, तो 90 percentile plus आपकी profile, अगर आप तक composite score बढ़ा देती है, तो आपको call आ जाती है, इसका जो average placement है officially available नहीं है, बट 18 से 20 lakhs का रहता है, इसके ओपर भी रह सकता है, लेकिन इसके नीचे generally नहीं रहता, ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें तो वो है Acceleride, Acceleride भाई India का most reputed college है, अगर मैं बात करूँ HRM course की, तो HRM course के लिए जिनको HR में career बनाना है, वो Acceleride target क बोलते हैं ZAT का exam, and ZAT exam में आपको 94-96% लानी होती है, इन college में जाने के लिए, ठीक है, 24 lakh के आसपास इनकी fees है, जो average package है, वो 22 से 23 lakh के आसपास रहता है, इस exam में, ZAT exam में आपका एक अलग section आता है, जो बच्चों को काफी जादा confusing लगता है, वो है decision making, तो अगर आप HR में career बनाना चाहते हो, तो आप ZAT exam target कर सकते हो, and यहाँ पे जो आपका ZAT exam है, उसको आप approach कर सकते हो, ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें, वो है JBIMS, तो JBIMS जो है, इस college को CEO factory भी बोलना जाता है, ठीक है, तो अगर आप देखोगे, इस college का जो ROI है, वो अच्छा है, ROI 6 lakh के आज पाज इसकी fees रहती है, जो average package है, वो 18 से 19 lakhs रहता है, जो इसका enter exam है, वो CT से होता है, महराष्टा CT से, and अगर आप OMS category से हो, या फिर आप वहाँ पे local resident हो, तो आपको जो percentile लानी पड़ती है, वो top में रहना है, आपको CT exam में top पे अगर आप रहोगे, तो इस college में LR जादा रहता है, क्वांट कम रहता है, तो जिन बच्चों का LR अच्छा है, वो इस exam को target कर सेक्टा है, जबी IMS इनका top priority college होना चाहिए, इसके बाद अगर हम next college की बात करें, वो है I am cozy court, तो I am cozy court जो है, उसमें भी selection आपका CAT exam से होता है, जो cut off रहती है, वो again cat score plus profile से रहत है, इसमें जो आपका selection होता है, तीन exam से होता है, CAT, Z और GMAT, अब यहाँ पर दो तरह से selection होता है, या तो आपका profile based admission हो जाए, अगर profile based अगर आपका admission नहीं है, तो आपका direct CAT या फिर आपका score based admission हो जाए, तो इन दोर में difference कहा है, difference यह है, कि अगर आपका profile बहुत strong, आपके 10 म अच्छा है, graduation आपने अच्छा किया हुआ है, आपका work hacks है, आपने काफी सारी extra co-curricular चीज़े कही हुई है, तो आपको profile based call आ जाती है, अगर आप interview crack कर लेते हो, उसके बाद आपको सिरफ और 85 percentile लानी होती है, चाहे cat में लाओ, चाहे zack में लाओ, आपकी seat secure है, लेकिन आपको cat में 96-97 percentile लाना होता है, उसके बाद आपको interview देना होता है, आप select होती हो, तो दो opportunities हैं यहाँ पर select होने की profile based भी जा सकते हो, और आप सिरफ score based भी जा सकते हो, जो इनका average package है, वो 22-23 रहता है, क्योंकि Mumbai में placed है, तो एक अच्छी opportunity मिलती है, काफी सारी companies जहां पर आ percentage आजाता है, क्योंकि गुडगाम में काफी सारी companies है, तो जो इनका admission होता है, वो cat के through होता है, इसकी cut off रहती है, 97 percentile के आसपास रहती है, और जो average package है, वो again 20-21 lakh का यहाँ से जाता है, ठीक है, इसके बाद अगर हम next college की बात करें, तो वो है I am indoor, I am indoor, जो college है वो cat से admission लेता ह है, and cat score plus profile, I am indoor में, अच्छी बात यह है कि अगर आपका 10-12 बहुत अच्छा score है, तो मैंने देखा है cat में बच्चे 90 percentile आते हैं, उनका 10-12, 94-95 percentage है, और उनको I am indoor से call आ जाती है, तो अगर आपके academics अच्छे हैं, तो बहुत easily इस college को आप target कर सकते हो, cat में थोड़ी सी महनत करके, जो average package रहता है, वो 17-18 लैक के हाँ पर रहेगा, इसके बाद next college की बात करें, तो IAFT Delhi and Kolkata, IAFT Delhi बहुत अच्छा college है, अगर आपको foreign trade, मतलब international trade में आपको पढ़ना है, international businesses के बारे में पढ़ना है, तो best college है यह, and इसका जो exam होता है, IAFT का exam, तो IAFT का exam देने के है, वो यह है कि चाहे आप IAFT Delhi जाओ, चाहे आप IAFT Kolkata जाओ, जो placement है, वो combined placement होती है, combined placement के राद आपका यहाँ पर selection होता है, तो आप कहीं भी चले जाओ, दोनों campus में, companies जो हैं, वो सबको बुलाएंगी, and उस basis पर hiring करेंगी, जैसा आपका interview होगा, इसकी जो cut-off रहती है वो IAFT exam खुद का कराता है, अपना 32 marks रहती है, बाकी depend करता है कि difficulty level कितना है, last 2-3 सालों से exam difficult होता जा रहा है, इसलिए जो इसकी cut-off है काफी कम रहती है, 32 marks के आसपस रहती है, जो average package है, वो 20 से 21 lakh जाता है, तो आप इस college को target कर सकते हो, इसके बाद आता है निटी बुंबई निटी बुंबई is again one of the flagship college of CAT, CAT से इसका selection होता है, 97-98 percentile आपको लाना होता है, और जो average placement रहता है, वो रहता है 19 से 20 lakh का, इसके बाद अगर हम next college की बात करें, तो IAT Bombay, IAT Bombay का ROI अच्छा है, fees कम है, और placement काफी अच्छी रहती है, 18 से 19 lakh के आसपास, जो selection होता है, वो CAT exam से होत जो cut off रहती है, वो 97-98 percentile के आसपास move करती है, ठीक है, इसके बाद अगर हम देखें तो Narsimunji, NMIMS मुंबई जो college है, वो select करता है NMAT से, NMAT का paper के, NMAT का जो exam होता है, वो काफी सारे college accept करते हैं, बर जो flagship college है, वो है Narsimunji मुंबई, and the best part of this exam, कि आप ये exam तीन बार दे सक तक आप जब ready हो, आप form भरो, जो आपका best score होगा, वो count होगा, and the another good thing कि इस exam में भी कोई negative marking नहीं होती, जो Narsimunji मुंबई की cut off रहती है, वो लगबग 210 mark के आसपास रहती है, कभी 211 हो जाती है, कभी 217 हो जाती है, थोड़ा बहुत vary करता है, बड़ लगबग इसके आसप आप आएम रांची, आएम रांची जो है, वो again cat से select करता है, जो percentile रहती है, वो cut off 95 के आसपास रहती है, जो इसकी placement आप 14 से 15 लेक जाती है, अच्छी बात यह है कि आपको एक आएम का brand मिलता है, जो आपके साथ lifetime रहेगा, तो वो brand आपको corporate में help करता है, अच्छी companies में जा आपके profile कैसी है, academics कैसी है, उस basic पे call आता है, बट on an average 95 पे call आ जाती है, जो average placement रहता है, वो 14 से 15 लेक के आसपास रहता है, उसके बाद अगर हम बात करें, वो है Department of Management Studies IIT Delhi, तो IIT का brand मिलता है, ROI अच्छा है क्योंकि fees 8 to 9 लेक रहता है, जो cut off रहती है, वो cat exam से selection होता है, cut off र उसके बाद next college के अगर हम बात करें, वो है Symbiosis पूने, तो Symbiosis पूने एक अच्छा college है, SIBM पूने, यह अपना exam लेता है SNAP से, तो SNAP से आपका selection होता है, SNAP exam आपको देना होता है, इस exam की जो cut off रहती है, लगबग 98 percentile रहती है, और average जो package रहता है, वो 17 से 18 लेक रहता है, जो पालक college जो है, वो भी SNAP का स्कोरी accept करता है, the best part is that कि HR के लिए काफी renowned college है, अगर आपको human resource में career बनाना है, तो बहुत अच्छा college माना जाता है, और जो इसकी cut off रहती है, वो लगबग 96, 97 percentile रहती है SNAP exam में, जो average placement अब वो 14 से 15 लेक का रहता है, उसके बाद अगर 21 नंबर म test Mumbai, तो test Mumbai एक बहुत ही aspirational college है, जिन बच्चों को HR में जाना है, ये college जो है, ये MBA नहीं कराता, ये MA कराता है HR, बट बहुत जादा उस बाद से फरक नहीं पड़ता, क्योंकि इनकी placement बहुत ही अच्छी है, आपके साथ अच्छी बात ये है कि ROI बहुत great है, इसका जो total fees है, व अच्छी बात इस exam में ये है कि 100 questions आते हैं, कोई negative marking नहीं होती, 40 questions GK के होते हैं, 30 questions आपके English के होते हैं, बाकी जो 30 questions होते हैं, वो quant और DILR के होते हैं, तो कहने का मतलब ये हुआ, कि majorly जो dominance रहता है, वो GK का रहता है, तो अगर आपके GK अच्छा है, तो आप यहाँ पे score कर सकते हो, जो cut off रहता है, वो लगबग लगबग 70 से 75 marks के बीच में रहता है, depending on the difficulty level, तो कभी 72, कभी 76, कभी 74, इसी range में cut off रहता है, तिस Mumbai में और भी course है, बट majorly ये famous है, अपने HRM course के लिए, इसके लावा disaster management है, ठीक है, sustainable उपर है, उसका climate change के उपर है, media के उपर है, health administration है but majority of the बच्चा HRM target करता है, इसके बाद अगर हम next college की बात करें, तो IM राइपूर हमारे सामने आता है, जिसका जो exam है, वो cat से selection होता है, जो fees रहता है, 14 के आसपास रहता है, जो average placement है, that is 12.5, the good thing is that कि IM का आपको brand मिलता है, similarly, IM रहता का आपके सामने आता है, जिसका selection again cat से होत होता है, average placement जो रहता है, वो 11 से 12 lakh के आसपास रहता है, फिर अगर हम बात करें next college की, तो IM उद्यपूर आता है, जिसका again selection होता है cat से, and average placement जो है, 12 से 13 lakh दे देता है, and IM का brand आपको मिल जाता है, then आपके सामने college आता है, IM काशिपूर, IM काशिपूर में आपका selection cat से होता है, ज आपके academics ठीक ठाक है, and जो placement है, वो आपको 11 से 12 lakh की मिल जाती है, इसके बाद IMT गाजयवाद, IMT गाजयवाद जो है, वो आपका cat से भी selection लेता है, Z से भी लेता है, and selection आपका GMAT से भी होता है, one of the best college माने जाता है, country का, अगर हम marketing के बात करो, तो marketing में काफी अच्छा college है, ज जो आपके average placement है, वो 12 से 13 lakh की हो जाती है, ठीक है, IMT के और भी campus है, जैसे नाधपूर में है, बट वो सब इतने renowned नहीं है, जितना IMT गाजयवाद है, ठीक है, इसके बाद अगर हम next college की बात करें, तो IMI Delhi, तो IMI Delhi और IMT गाजयवाद दोनों equivalent college है, difference ही है कि IMT गाजयवाद ज 89 percentile रहती है, अगर आपकी profile अच्छी है, अगर आपकी average profile है, तो 90 percentile पे आपको call आ जाती है, तो cat exam से इसका selection होता है, जो average placement है, वो 12 से 13 lakh का हो जाता है, इसके बाद अगर हम next college की बात करें, तो IMI भूमनेश्वार, तो XIMB भूमनेश्वार is again a good college, अच्छी बात यह है कि इ cat से जा सकते हो, Z से जा सकते हो, एक इनका exam होता है, GMT, उससे भी जा सकते हो, GMAT से जा सकते हो, cutoff लगबग 90 percentile रहता है, जो fees है, वो 16 से 17 lakhs है, जो average package है, वो 12 से 13 lakh का आपका लग जाता है, उसके बाद अगर हम next college की बात करें, वो है आपका IIT root की, तो IIT root की जो है, this is a good college, cat से admission होता है, लगबग लगब 94-95 percentile चाहिए, जो आपका average package है, वो 9 से 10 lakh का लग जाता है, तो RY की terms में एक अच्छा college है, जो आप यहाँ पे aspire कर सकते है, उसके बाद हमारे सामने आता है, IIT मदरास, IIT मदरास में भी cat से selection होता है, 95-96 percentile पे, आपको यह college मिल सकता है, अगर आपके academics अच्छे है, और आपके average placement जो है, वो 12.4 lakh के आसपास रहता है, और fees जो है comparatively कम है, बाकी MBA colleges से, तो RY आपका अच्छा है, उसके बाद आपके सामने आता है, IISC Bangalore, this is again a good college, very reputed college, इसमें जो selection होता है, वो cat GMAT से होता है, RY की terms में बहुत अच्छा है, अगर आप fees देखोंगे, सिरफ 1.67 lakhs है, जो by average placement of 14 से 15 lakh हो जाता है, cutoff जो रहता है, वो 95-96% है रहता है, बढ़ भी सकता है, क्योंकि जादा number of experience आप apply करने लगे हैं, खीक है, उसके बाद IIT कानपूर हमारे सामने आता है, जिसमें आपको जो selection होता है, वो cat से होता है, लगबग 95% है आ पास पास रहता है, then आपका आता है सिर्टनम कॉलेज, तो अगर मैं आपसे बात करूँ कि महरास्तरा या मुंबई के जो कॉलेजिस हैं, उसमें आपका majority of the बच्चा JBIMS target करता है, और JBIMS के बाद आपका सिमश्री आ जाता है, जिसे आप सिर्टनम के जाम से भी जानते हो तो ये भी एक काफी inspiration college है, आरवाई काफी अच्छा है, इसका major course है, जो flagship course है, वो है MMS, जिसमें आपका admission होता है CT के थुरू, बाकी ये college जो है, वो CAT का score और CMAT का score भी accept करता है, और जो इनका fees है, वो comparatively कम है अधर exam से, and placement अच्छा है 10 से 11 lakh, तो आप इस college को target कर सकते हो, उस 15 to 15 lakh, and generally 80 से 85 percentile पर आपको call, यहाँ पर आज आती है CAT exam में, उसके बाद next है, Goa Institute of Management, again a good college अगर आप देखोगे, CAT, Z, C मैं 3 O accept करता है, जो cutoff रहती है, लगबग लगबग आपकी 85, 86 percentile रहती है, and जो आपकी average placement है, वो 11.4 lakh के आसपास है, next college अगर हम देखें, तो Great Lakes, Great Lakes Institute of Management, यह accept करता है, CAT, Z, and साथ में आपका जो cutoff रहता है, 85 percentile के आसपास रहता है, average package जो है, वो 13 के आसपास है, इनका और भी campus है, गुडगाम में, बट चेन्ने वाला जो campus है, वो जादा reputed है, उसके बाद एकर हम next college देखें, तो next college हमारे सामने आता, I am Jammu, ठीके तो I am Jammu, जो जो selection होता है, वो cat से ही होता है, लगबग हम 95 percentile लाओगे, तो आपको call आजाएगी, कम पे भी call आजाएगी, अगर आपका profile अच्छा है, अगर आप commerce background से हो, तो 89, 90 पे भी call आजाता है, जो average placement है, वो 10 से 11 lakh का माना जाता है, उसके बाद अगर हम next college की बात करें, तो वो है आ आएम सिर मौर, ठीक है, यहाँ पर भी आपका cat से selection होता है, 95 percentile अगर आपके average academics है, बड़ अगर आपके अच्छे academics है, देन, you can expect a call at 89, 90 as well, जो average package है, वो 18 से 12 lakh का माना जाता है, उसके बाद आएम नागपूर हो गया, आएम नागपूर में भी cat से selection होता है, and cutoff जो रहती है 90 percentile के आसपास रहती है, average package जो है, वो 11 से 12 lakh रहता है, तो उसके बाद आपका आएम विशाका पटनाव again cat से होता है, average package is 11 to 12 lakh, then आपका आएम बोद गया हो गया, जिसका भी selection cat से होता है, जो आपके average placement रहती है, वो 10 से 11 lakh के आसपास रहती है, उसके बाद DFS Delhi University, again a very good college when you talk about ROI, return on investment, Delhi University का college है, fees बहुत ही कम है, टोटल 50,000 में आपका पूरा कोर्स हो जाता है, cat से आपका selection होता है, जो cut off रहती है, वो 93 से 96 के बीट में vary करती है, अगर आप placement देखोगे तो 10 से 11 lakh की नौकरी आपकी लग जाती है, तो काफी अच्छा college है, अगर आप ROI टार्गेट कर रहे ह हो, और उसके बाद अगर मैं target करूँ, Delhi School of Economics, तो Delhi School of Economics again one of the best college अगर आप ROI की बात करो, क्यों क्योंकि 0.3 lakhs, मतलब 30,000 में आपकी पूरी की पूरी master's हो जाती है, और जो cut off रहती है, वो 93 से 94% है, cat में, और जो average package है, वो कितना है, वो है 9.5 lakh, ठीक है, उसके बाद KJS हो माया बंबई, again a good college, जो आप target कर सकते हो, cat भी accept करता है, cat भी accept करता है, cmat भी accept करता है, CT भी accept करता है, ठीक है, इसमें जो average cut off रहती है, 85-86 percentile रहती है, और जो placement है, वो आपकी 9 से 10 lakh की हो जाती है, ठीक है, उसके बाद UPS Chandigar, again a good college, अगर आप ROI देख रहे हो, तो ROI की turns में 80,000 fees लगती है, cat exam से selection होता है, पहले बाई, जो इसकी cut off रहती थी, वो 90 से 92 रहती थी, लेकिन अगर आपकी academics ठीक था आगे, तो आप 80 से 85 पर भी यहाँ पर call expect कर सकते हो, जो average placement रहता है, वो 9 lakh के आसपस आपका रहेगा, इसके बाद अगर मैं next college की बात करू, वो है Willinkar Bombay, Willinkar Bombay, जो है, वो CAT, Z, CMAT, MSAT, ATMA, सारे accept करता है, काफी सारे courses यह कराता है, लेकिन जो इनका main है, PGDM course, वो इनका अच्छा course है, ठीक है, साथ में, जो इसकी cut off रहती है, वो 80% के आसपस रहती है, जो fees है, वो 9 lakh के आसपस है, average placement is 8-9 lakh, अगर आप college में अच्छा perform करो, तो 75% रहती है, जो average placement है, वो 10-11 lakh के आपकी लग जाती है, ठीक है, इसके बाद भाई, LBS IM हो जाता है, New Delhi का ही college है, CAT, GMAT accept करता है, cut off आपकी 85 के आसपस रहती है, जो average placement है, वो 9-10 lakh का आपका हो जाता है, ठीक है, उसके बाद हमारे सामने एक option है, निर्मा University, एमदाबाद का, जि जो होता है, CAT accept होता है, जो इसकी cut off रहती है, वो 75-85% रहती है, CAT में, जो average placement है, ROI की टर्म में अच्छा है, 8.15 के लग जाती है, तो अगर आप 4,5 lakh रुब खर्च करके, 8-9 lakh की job ले रहे हो, that is a good deal, उसके बाद जो हमारे college आता है, वो आता है, bits पिलानी, bits पिलानी is again fine, अग यहाँ पर mention नहीं करें, जो आप देख सकते हो, consider कर सकते हो, जैसे SRCCGB हो गया, IFMR Chennai हो गया, Pumba हो गया, ठीक है, कुछ-कुछ अच्छे colleges है, but again, एक list में सारे college cover नहीं कर सकते, तो इसी वज़ए से हमारी एक नई series भी चल रही है, Know Your MBA College, जिसमें हम हर एक college का पूरा detailed discussion आपके colleges है, उनकी videos एक के बाद एक upload होने वाले है, तो I hope आपको यह video helpful लगी है, ठीक है, thank you so much, colleges के list बना लो, और भी जो अच्छे-च्छे colleges है, जो आप MBA में target कर सकते हो, उसकी videos में बनाता रहूँगा, channel को subscribe ज़रूर कर लेना, ताकि कोई भी video आपकी miss ना हो, and किसी भी college का form अग video बना दूँगा, ठीक है, thank you so much, take care, all the best, and अगर आपको pen drive course लेना है, तो हमारी website visit कर सकते हो, studybus.co.in, या फिर आप मुझे whatsapp कर सकते हो, इस number पे, तो मैं आपको details सारी के सारी share कर दूँगा, thank you.